Hello students, welcome back with another video, आज हम करने वाले हैं exercise 1.1 का question number 1, so start करते हैं, is 0 is a rational number, आप से पूछा गया है क्या 0 एक rational number है, can you write it in the form of p upon q and where p and q are integers and q is not equal to 0, तो यह condition हमें गीवन है कि हम क्या इसको 0 को p upon q की form में write down कर सकते हैं, और यह जो q है आपका, यह क्या है not equal to 0 है, यानि कि q की value कभी भी 0 नहीं होगी, और जो p and q हैं दोनों ही क्या हैं, integers हैं, मतलब कि दोनों की value positive में भी हम ले सकते हैं और negative हम ले सकते हैं, तो अगर हम बात करते हैं किसी भी number की, question को solve करने से पहले मैं थोड़ा साब को basic बता देती हूँ, like this is मैंने यहां पर 0 लिखा, अग 0 upon में अगर मैं 4 लिख देती हो, तब भी answer क्या होगा, 0 होगा, if का मतलब क्या हो जाएगा, कि हमारा जो 0 है, वो क्या होगा, rational number होगा, क्योंकि हम इने किस form में लिख पा रहे हैं, p upon q की form में राइडम कर पा रहे हैं, तो बस आभी राइडम कर देते हैं, I hope आपको यह समझ किसे rational number होगा, क्योंकि हम इसे राइडम कर पा रहे हैं, p upon q की form में, so 0 can be, 0 can be written in any of the following form, आपने इस में जहां रखनी हैं, कि हमें condition given है, कि जो क्यों है, वो कभी भी 0 नहीं होगा, अगर क्यों 0 हो जाएगा, तब condition अलग हो जाएगी, ठीक है, तो यहां पर हम लिख देंगे, जैसे हम इने अभी लिखा, 0 upon 1, 0 upon minus 1, 0 upon 4 and so on, इस तरीके से हम काफी इसमें values हम टाइडम कर सकते हैं, तो दस क्या हो जाएगा, 0 can be written as p upon q, where, जो p है वो क्या है, equal to 0 and q is any non-zero integer, जो हमारा क्यो है, वो कोई भी हमारा non-zero integer है, क्योंकि हमें given है क्यो not equal to 0 है, clear, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, hence, 0 is a rational number, clear, so, आपको, I think, question समझ में आ गया है, कि हमेंने p upon q, q, 4 में कैसे राइडम कर सकते हैं, so, this was your question number 1 from exercise number 1.1 and do watch my next videos for more questions, thank you and bye bye for now